अगर आप भी बड़ी बड़ी कम्पनियों के महेंगे कॉस्मेटिक अस्तमाल करते हैं तो ये खबर आपके लिए है पिछले कुछ समय से मार्केट में नकली चीजों की बिक्री काफी बड़ी है ये ही नहीं बाजार में मिलने वाले असले और नकली प्रोड़क्ट देखने में बिलकुल एक जैसे होते हैं जिसकी वज़े से इनकी पहचान करपाना भी काफी मुश्किल होता है ऐसा ही एक मामला अमबाला से सामने आया है दरसल अमबाला की मोडा स्थित फैक्टरी में नकली शैंपू और क्रीम बनाई जा रही थी और वो भी नामी कमपनी की फैक्टरी पर रेड मारने के लिए एक दो नहीं बलकि अलग-अलग विभाग की पूरी तीन कमपनी पहुंची इनमें Food Safety, CIA2, Drug और Cosmetic विभाग शामिल थे टीम ने मौके से सारा समान जब्त कर लिया जनकरी देते हुए CIA2 इंचार्ज नरिश ने बताया कि उन्हें गुप्त सुच न मिली थी कि मोड़ा इस्तित फैक्टरी में नामी कमपनियों के नकली प्रोड़क्ट्स बनाये जा रहे थे जिनमें Face Bosch, Face Cream, Shampoo शामिल है उनका कहना है कि Red कमपनियों के अधिकारियों को साथ मिले कर की गई फिलाल जाज जारी है और जल्द मुकदमा दर्जकर आगे की कारवाई की जाएगी जो भी कानुनी धाराओं के अनुसार बनता है मुकदमा गर्दिकर में गया रहे हैं और जो भी समें दोशी होगा पूरा प्लांके मेशीन भी है रा मटेरियल है कुछ खाली पैकिंग है कुछ समान है क्यार सुदा शेंपू के ड्रम है काफी material है फैक्टरी है हां मौके पे वो नहीं मिला फरार है यहां पर नहीं मिला बता देंगे जाच टीम ने फैक्टरी में काफी मात्र में नकली समान भी कबजे में लिया है हाना कि विभाग क्या सक्तकारवाई अमल में लाती है वो देखने वाली बात रहेगी अमबालस अमन कपूर पंजाब केश्तरी टीव हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद